हलो दोस्तों दोस्तों कैसे हैं आप लोग दोस्तों हर किसी का घर में मसालों के रूप में काली मिर्च का इस्तमाल होता है दोस्तों काली मिर्च का इस्तमाल मैक्सिमम लोग खाने को चटपटा तीखा और मसालेदार बिनाने के इस्तमाल करते हैं लेकिन एक बात में आपको बता दूँ दोस्तो स्वाहत के साथ साथ काली मिर्च हेल्थ के लिए भी बहुत कमाल की होती है और आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि कैसे आप काली मिर्च को अपनी हेल्थ के लिए सबसे बहतरीन तोर पर इस्तमाल कर सकते हैं जी हाँ दोस्तों आप इस वीडियो का आखिर तक भर देखिए और इसे भरपूर फायदा उठाईए दोस्तों काली मिर्च को दोस्तों आईरवेद में एक औश्यदी का रूप में माया जाता है क्योंकि दोस्तों काली मिर्च के अंदर बहुत से पोशन तत्वा मौजूर होते हैं जैसे की आईरन, पोटैशियम, मेगनीशियम, विटामिन A, D और इसके साथ ढेड़ सारे और इसमें के अंदर पोशन तत्वा पाय जाते हैं जो आपके शरीड को बहुत तरीके से रोगमुत मना सकते हैं लेकिन दोस्तों अगर आप रोजाना सुबह खाली पेट मातर स्रिफ दो काली मिर्च खाते हैं तो इससे आपके बहुत सी बिमारियां एकदम दूर हो जाती हैं और आप बिल्कुल फिट रहते हैं जैसे दोस्तों अगर आपको खाना बिल्कुल सही तरह से पच्छ नहीं रहो और आपको दोस्तों डिल्याजिशन की प्रॉबलम होती है जैसे कि दोस्तों दस्त होना, कब्स होना तो दोस्तों इन सभी से राहत पाने के लिए काले मेर्च एक बहुत असरदार दवा होती है दोस्तों इससे आपको जितने भी सांस से जुगवी बिमारी होती है जैसे खासी, जुखाम, बलगम आना, यहां तक कि टीबी दोस्तों इन जैसे बिमारी से भी आपको बचाता है काले मेर्च दोस्तों शोद के अनुसाथ पाया गया है कि काले मेर्च का सेवन जो लगातार करते हैं दोस्तों उनको कभी कैंसर का खतरा नहीं होता जी हां दोस्तों इसके पीछे कारण यह है कि जो काली मीर्च के अंड़्तत वह मौझुद होते हैं यहीं अगर आप सुबह से खाली पेट से बनिढ़ते हैं तो आपको इस सारे इस प्लाइबJean मिल जाएंगे कुछ नहीं करना सुबह उठाना है दो काले मिर्च के दाने मुह में लगाने हैं और चूस्त चूस्ते खालीजे या फिर चबाकर अच्छे से उसके उपर हल्का गुन-गुना पानी पी लीजिए यह इतना बेमिसाल है कि आपको बहुत फायदा होगा तो दोस् के पर हल्का गुन-गुना पानी पीते हैं तो इससे आपका पेट और जितने भी अंदर का जो भी आपके ब्लट सर्कूलेशन है बिल्कुल सही हो जाएगी पेट बिल्कुल दुरुस्त हो जाएगा और आपकी फिट्नेस और हेल्थ बहुत अच्छी हो जाएगी तो दोस्त आप सबीन अपना समय दिया और इसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद आप स्वस्त्रहें मस्त्रहें अपने ख्याल रखें थैंक्यू दोस्तों